नमस्कार, मैं हूं रश्मि किरण और आप देख रहे हैं India Time 24 News. Bengaluru में हुए पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया world cup match का एक वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत वायरल हो रहा है। वीडियो में एक पुलिस वाला पाकिस्तान के फैन को अपने देश के नारे लगाने से मना कर रहा है। पुलिस वाले का कहना था कि bharat mata ki jai बोलना ठीक है, लेकिन pakistan zindabad नहीं बोल सकते। वहीं पुलिस वाले की इस हरकत को लेकर सोशल मीडिया के यूजर्स ने नाराजगी जताई है। 43 सेकंड के वीडियो में पाकिस्तान की जर्सी पहना हुआ एक शख्स पुलिस वाले से कह रहा है कि हम पाकिस्तान से आए हैं, pakistan zindabad नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, पाकिस्तान खेल रहा है तो मैं और क्या बोलूं। वो शख्स पुलिस अधिकारी का वीडियो रिकॉर्ड करना शुरू करता है और नारे ना लगाने की बात उनसे दोहराने को बोलता है। इसके बाद पुलिस वाला वहां से चला जाता है। सोशल मीडिया पर कई लोग इस घटना की निंदा कर रहे हैं। पाकिस्तानी शख्स को अपने ही देश के नारे लगाने से रोकने को यूजर्स ने शर्मनाक हरकत बताया है। कई भारतीय यूजर्स ने pakistani fan से माफी भी मांगी है। नितिन नाम के यूजर्स ने लिखा है, पता नहीं क्या बोलूं लेकिन ये शर्मनाक है, सॉरी। एक यूजर्स ने लिखा है, एक भारतीय के तौर पर ये शर्म की बात है, ये मेहमान नवाजी के बारे में नहीं है। एक फैन का अपनी टीम की प्रशंसा करने का बुनियादी अधिकार है, बहुत बुरा व्यवहार। आशीर्वाद नाम के यूजर ने लिखा है, जिसने भी ये वीडियो शूट किया है उसे धन्यवाद। दुनिया को ये जानने की ज़रूरत है कि यहाँ किसी भी अंतर्राष्ट्रीय खेल का आयोजन नहीं किया जाना चाहिए। वहीं इस मामले पर भी लोग दो धड़ों में बंट गए हैं। कुछ यूजर्स ऐसे भी हैं जिन्होंने पुलिस वाले का समर्थन और बचाव किया है। शैलेश नाम के यूजर ने लिखा है, पुलिस अधिकारी ने उसे भारतीय समझा होगा और बाद में उसे ये एहसास हुआ होगा कि वो वास्तव में पाकिस्तानी है। pakistani fan को वीज़ा नहीं मिला तो फिर कैसे आए। एक यूजर ने लिखा है, पाकिस्तानी खेल आयोजन का हिस्सा बनने का हकदार नहीं है। जैसे अमेरिका रूस की भागीदारी को रोकता है, भारत को भी पाकिस्तान को ब्लॉक कर देना चाहिए। वो एक दुश्मन देश है, हमारा स्वाभिमान और एक सीमा होनी चाहिए। कई यूजर्स दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान की जर्सी पहना वो शख्स एक भारतीय है। इसके साथ ही कुछ लोगों ने pakistani fan को भारत ना आने की हिदायत दे डाली है। अभी लेंगे एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस लौटेंगे दूसरी खबर पर।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट delhi का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor C M Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। तो आइए बढ़ते हैं दूसरी खबर की तरफ। अब तक हमने जय श्री राम के उद्घोष को लेकर भाजपा विरोधी दलों के नेताओं के भड़कने के ही नज़ारे देखे हैं, लेकिन अब ऐसा ही एक मामला कॉलेज में भी देखने को मिला है और इसे लेकर हंगामा हो गया है। बता दें कि उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद के एक निजी कॉलेज में चल रहे फंक्शन के दौरान एक छात्र के मंच से जय श्री राम कहने पर उसे डांट फटकार कर मंच से उतार दिया गया और इस हंगामे का सबब बनी एक महिला प्रोफेसर, जो छात्र के अपनी प्रस्तुति देने से पहले जय श्री राम कहने से नाराज थी, जिसके बाद इसे लेकर छात्रों ने हंगामा कर दिया और कार्यक्रम को बीच में ही रोक दिया। हंगामा इतना बढ़ गया कि पुलिस को बुलाना पड़ा। किसी प्रकार छात्रों को समझा बुझाकर शांत किया गया। वहीं उधर इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। ये घटना तब सामने आई जब प्रोफेसर का छात्र पर चिल्लाते हुए वीडियो इंटरनेट पर वायरल हो गया। महिला प्रोफेसर ने छात्र को डांटते हुए कहा, तुमने जय श्री राम का नारा क्यों लगाया? ये बेकार की बातें हैं। क्या आप इसके लिए कॉलेज आते हैं? ये एक सांस्कृतिक कार्यक्रम है, इसकी इजाज़त नहीं दी जा सकती, बाहर चले जाओ। इसी बीच छात्र ने कहा कि वो सिर्फ दर्शकों के जय श्री राम का जवाब दे रहा था। दरअसल गाजियाबाद के एक प्राइवेट कॉलेज में एक सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जहां एक छात्र को प्रस्तुति के लिए मंच पर बुलाया गया। जब छात्र मंच पर पहुंचा तो उसके सामने दर्शक के रूप में बैठे कॉलेज के अन्य छात्रों में से किसी एक ने जय श्री राम कहा तो उसने भी जय श्री राम कहकर अभिवादन किया। इस दौरान कॉलेज की महिला प्रोफेसर, जिन्हें सोशल मीडिया पर ममता गौतम बताया जा रहा है, उन्होंने छात्र पर उंगली उठाई, उसे रोक दिया और मंच से जाने के लिए कहा। हालांकि छात्र ने प्रोफेसर को बताया कि पहले ऑडियंस में से किसी ने नारा दिया था, तब उसने नारा लगाया था। किसी ने इस पूरी घटना का वीडियो बना लिया और सोशल मीडिया के एक्स पर साझा कर दिया। इसके बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर इतनी वायरल हो गई। वीडियो में स्पष्ट रूप से मंच पर कई छात्रों को जय श्री राम कहकर अभिवादन करते हुए देखा जा सकता है, जिस मंच पर मौजूद छात्र ने भी उसी तरह से जवाब दिया। इसके बाद पूरे कॉलेज स्टेडियम ने खुशी से जय श्री राम का जयकारा लगाया, जिससे नाराज होकर ममता गौतम अपनी सीट से खड़ी हो गई और छात्र को मंच से बाहर कर दिया गया। Viral video के अनुसार ये नवतरंग 2023-24 नामक एक कॉलेज सांस्कृतिक उत्सव के दौरान की है। गाजियाबाद के A B E S college of engineering में बीटेक प्रथम वर्ष के छात्रों के स्वागत के लिए इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया था।
वहीं वीडियो के वायरल होने के बाद लोगों में आक्रोश फैल गया, जिसमें कई नेटिजन्स ने जय श्री राम अभिवादन के साथ दर्शकों को जवाब देने वाले छात्र की अनावश्यक रूप से आलोचना करने के लिए प्रोफेसर को दंडित करने की मांग की, जिसके बाद गाजियाबाद पुलिस कमिश्नरेट ने एक प्रतिक्रिया जाहिर की है। पुलिस कमिश्नरेट ने एक्स अकाउंट पर एक प्रतिक्रिया दी है और लिखा है कि इस मामले में क्रॉसिंग थाना प्रभारी को जांच करके उचित कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए हैं। वहीं लोगों ने भी सोशल मीडिया पर इस मामले की जांच की मांग की है। इस मामले में लोगों का कहना है कि इस घटना में धर्मनिरपेक्षता की आड़ में वर्षों से छुपे लोगों को एक बार फिर से बेनकाब कर दिया गया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।